हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे व्याकरण का टॉपिक रस। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है। रस का संबंध श्री धातु से माना गया है, जिसका अर्थ है जो बहता है, अर्थात जो भाव रूप में हृदय में बहता है उसी को रस कहते हैं। रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। रस को काव्य की आत्मा या प्राण तत्व माना जाता है। रस उत्पत्ति को सबसे पहले परिभाषित करने का श्रेय भरत मुनि को जाता है, यानी कि भरत मुनि ने सबसे पहले रस की परिभाषा लिखी है। भरत मुनि ने लिखा है, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोग द्रस निष्पत्ति। दोबारा सुनो, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोग द्रस निष्पत्ति। ठीक है, इसका अर्थ है विभाव, अनुभाव तथा संचारी भावों के संयोग से संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। रस के चार अंग हैं। फर्स्ट है बेटा स्थायी भाव, दूसरा है विभाव, थर्ड है आपका अनुभाव और चौथा है संचारी या व्यभिचारी। ये देखो है व्यभिचारी, व्यभिचारी भाव। तो फर्स्ट आता है हमारा इसमें स्थायी भाव। स्थायी भाव का मतलब है प्रधान भाव। ठीक है, स्थायी भाव का मतलब है या अर्थ है प्रधान भाव, ठीक है? प्रधान भाव वही हो सकता है जो रस की अवस्था तक पहुँचता है। साहित्य में वे मूल तत्व जो मूलतः मनुष्य के मन में हमेशा निहित रहते हैं, यानी कि प्रेजेंट रहते हैं हर समय, और कुछ विशेष अवसरों पर या विशेष कारणों से स्पष्ट होते हैं। काव्य या नाटक में, काव्य या नाटक, प्ले जो हम देखते हैं, रंगमंच, काव्य या नाटक में एक स्थायी भाव शुरू से, यानी कि आरंभ से, शुरू से आखिरी तक, आखिरी तक होता है। कि ये एक स्थायी भाव ऐसा है कि जब भी हम कोई काव्य या नाट पढ़ते हैं या नाटक देखते हैं तो ये व्यक्ति के मन में शुरू से आखिरी तक रहता है। ठीक है बच्चे, इसका दूसरा आ जाता है।